नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आज जो है लगातार मैंने हालांकि इस पर वीडियो बनाया था, बहुत सारे बच्चे हमारे हमारे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करते हैं और भी जगह मैसेज करते हैं, भैया वैकेंसी नहीं आ रही, हम लोग पढ़ाई से भाग रहे हैं। मतलब पढ़ाई करने की इच्छा नहीं होती है, जब वैकेंसी सामने होती है तो तीव्र इच्छा होती है। मित्रों, आप सभी लोग अगर btc के छात्र हैं और निश्चित तौर पे उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी आप लोग कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए क्या पढ़ना चाहिए कि आने वाले सुपर टेट में आप सभी लोग अपना एक स्थान बना पाए। हालांकि 11 अगस्त 2023 को माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कहीं ना कहीं कंपटीशन सरल हो गया है, लेकिन इतना भी सरल नहीं हुआ है कि आप बिना पढ़े ही नौकरी पा जाएंगे। ठीक है, कंपटीशन आसान हुआ है लेकिन इतना आसान नहीं हुआ कि आपको पढ़ना ना पड़े। तो मैं आज आप सभी के बीच जो है वीडियो दे रहा हूं कि सुपर टेट जो वैकेंसी होने वाली है, आप सभी लोग जानते हैं, अब शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के बाद आपकी वैकेंसी आएगी और हम अब वैकेंसी के मुद्दे पर नहीं बात करने वाले हैं, कब भर्ती आए कब नहीं। सुपर टेट के बेस्ट बुक के बारे में बात करने वाले हैं। जब आपकी शिक्षक भर्ती होगी, निश्चित तौर पे जो सिलेबस पिछला दिया गया है उसमें बहुत ज़्यादा आमूलचूल परिवर्तन नहीं होने वाला है, यही सब सिलेबस रहने वाले हैं। तो आपको कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, आपको कौन-कौन सी बुकों से पढ़ना चाहिए कि आप बेहतर कर पाएँ। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और वीडियो की शुरुआत से पहले आप सभी से यही कहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा दीजिएगा, जिससे हर कोई बच्चा जो है पाँच हज़ार दस हज़ार का कोर्स लेने से बचे, कहीं ना कहीं वह आ, मतलब सेल्फ स्टडी के साथ साथ आगे बढ़े, तभी कहीं ना कहीं फायदा होगा, नहीं तो फायदा नहीं होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, ए, इतनी आसान भी नहीं है कि आप किसी का कोर्स ले लेंगे और सौ सवाल करा देगा, उससे आपका क्वेश्चन आ जाएगा। आपको पढ़ना पड़ेगा और स्वयं से पढ़ना पड़ेगा, तब जा करके आपका कहीं सिलेक्शन होने वाला, नहीं तो नहीं होगा, लिख के ले लीजिए। ठीक है, चलिए बात करते हैं मित्रों। सबसे पहले अगर आप लोग किसी भी परीक्षा की तैयारी में जाते हैं, सबसे पहले आपके पास सिलेबस होना चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप सिलेबस लेकर के दीवार में चिपका लीजिए, हाँ आपको सिलेबस पता होना चाहिए। आप एक पन्ने पर जो है सिलेबस को निकलवा लीजिए या सिलेबस को लिख के रख दीजिए। ठीक है, उसके बाद सिलेबस को देखने के बाद आप जब सिलेबस को समझ लेते हैं तो आप यकीन मानिए कि आपका 50% काम हो गया है, आप में पॉजिटिविटी आ गई है। सिलेबस के बाद आप उसके पीवाईक्यू ले लीजिए, अर्थात प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो हुआ है उनहत्तर हज़ार, अभी तक दो सुपर टेट परीक्षाएं उत्तर प्रदेश में आयोजित हुई हैं, उसके क्वेश्चन पेपर आपके सामने होने चाहिए, कैसे कैसे क्वेश्चन बना के पूछा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन पेपर होने चाहिए और सिलेबस होने चाहिए। मित्रों, सुपर टेट की जो वैकेंसी आई है, जो वैकेंसी आई थी पहले, उसमें जो है सब चीज़ें खोल खोल करके दिया था। हिंदी में कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा वो टॉपिक आपके सामने दिया गया था। तो निश्चित तौर पे मैं बताने वाला हूं कि आपको पढ़ना कैसे है। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं, दो चीज़ आपके पास होनी चाहिए, उसके बाद ही आपका काम बन पाएगा। ठीक है, उसके बाद भाषा की बात करें, भाषा हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत तीनों आने वाली है। ठीक है, इस बात को छोड़ दीजिएगा कि कोई भाषा में आप चूज कर पाएंगे, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत तीनों को पेपर में आपको देना पड़ेगा। ठीक है, बीस नंबर की हिंदी आने वाली है, दस नंबर की संस्कृत और दस नंबर की अंग्रेजी। अब पढ़ना आपको कहां से है और बुक आपके पास कौन सी होनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं हिंदी। हिंदी के लिए मैं दो बुक बताऊंगा। एक बुक मैंने पहले भी बताया था, आदित्य पब्लिकेशन की बुक आप सभी के बीच होनी चाहिए। सबसे पहले आप सिलेबस ले लीजिएगा, सिलेबस में एक एक पॉइंट दिया रहता है, उस पॉइंट को पढ़ना कैसे मैं बताता हूं। आदित्य पब्लिकेशन की बुक आपके पास होनी चाहिए। एक लूसेंट पब्लिकेशन की हिंदी आती है, लूसेंट की हिंदी। लूसेंट की हिंदी में मुझे लगा कि कॉन्सेप्ट बहुत बेहतरीन दिया गया है और आदित्य पब्लिकेशन के हिंदी में बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, तो लूसेंट की हिंदी से आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं और आदित्य की हिंदी से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके पहले आपको हिंदी का पूरा जो सिलेबस है उस सिलेबस को देखिए। जैसे हिंदी में एक चैप्टर है सर्वनाम, सर्वनाम आपको पढ़ना है, आप लूसेंट की हिंदी उठाएं, सर्वनाम आपको देखना है। अब आपको सर्वनाम समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा मत, मैं तरीका बताऊंगा कि आपको जिस टॉपिक में दिक्कत हो रही है, बुकों से आप नहीं समझ पा रहे हैं, उसके लिए आप यूट्यूब सर्च कर लीजिए, ठीक है। यूट्यूब सर्च कर लीजिए। यूट्यूब सर्च आपका इस परीक्षा में बहुत बड़ा मददगार साबित होगा। यूट्यूब सर्च करना है मात्र उसी टॉपिक को जो टॉपिक आपको समझ में ना आए, ठीक है। तो उस टॉपिक को यूट्यूब सर्च करिए और अच्छे से पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है भैया। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए हैं। लूसेंट के से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, आदित्य से आप प्रैक्टिस खूब करिएगा और जो टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है बुकों से, उसके लिए आप यूट्यूब सर्च कर लिए, पढ़ाई आपको स्वयं से करना है। उसके बाद संस्कृत के लिए बात करें मित्रों, संस्कृत में भी बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं, पूरी टॉपिक खोल करके दिया है, दस नंबर का आता है। इसके सिलेबस को ले लीजिए, जैसे संधि दिया गया है, संधि के लिए संस्कृत, संस्कृत संधि आप डालिएगा तो यूट्यूब पे संधि का वीडियो आ जाएगा। अब जिस भी टीचर का वीडियो आपको अच्छा लगे, मैं किसी टीचर का नाम नहीं लूंगा, आप उनसे पढ़ लीजिए जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। और इसके लिए बुक की अगर बात करें तो सबसे बेहतरीन बुक है सर्वज्ञ भूषण सर की बुक है, ठीक है। सर्वज्ञ भूषण सर की बुक है, one of the best book मुझे लगती है, आप इस बुक को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं अंग्रेजी के लिए। तो अंग्रेजी के लिए मैं कहूंगा दस नंबर की अंग्रेजी आने वाली है। अगर आपको बिल्कुल भी अंग्रेजी नहीं आती है तो इसके चक्कर में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देखना है, कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आता है। तो कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं, कक्षा छठी, छठी, सातवीं, आठवीं के पीछे जो प्रीपोजिशन वगैरह दिया रहता है उससे आप इसे क्लियर कर सकते हैं। नहीं तो आप जो है लूसेंट की एक अंग्रेजी की बुक आती है, आप उसको ले लीजिएगा। लेकिन जैसे आपको नाउन पढ़ना है, नाउन इसमें दिया गया है, प्रीपोजिशन इसमें दिया गया है, अब आपको प्रीपोजिशन ऐसे नहीं आएगा, आप प्रीपोजिशन यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, बहुत बेहतरीन तरीके से प्रीपोजिशन पढ़ाया गया होगा और उस प्रीपोजिशन को आप देख लीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। उसके बाद आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। यूट्यूब से सर्च कर लीजिए, एक जो जो पॉइंट आपका दिया गया यूट्यूब से सर्च करिए, स्वयं का नोट्स बनाइए और उसको टिक लगाते चले जाइए, प्रैक्टिस करते चले जाइए। पढ़ने का यही तरीका होता है और इसी से लोग सक्सेस होते हैं। पैंतालीस सौ का कोर्स लेने से और सौ ठीक क्वेश्चन करने से कोई सफल नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा।
ऐसे ही आपको पढ़ना है। लूसेंट की अंग्रेजी किताब आती है, आप उसको ले लीजिएगा, नहीं तो कक्षा दसवीं का जो है, कक्षा दसवीं का ग्रामर की बुक आती है। मैं मैं जब दसवीं में था पढ़ा था, आप भी पढ़े होंगे, तो उस ग्रामर की बुक में डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, नरेशन और एक्टिव पैसिव सब कुछ दिया रहता है, आप वहां से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गणित की बात करें मित्रों, गणित एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आप स्वयं से कतई नहीं पूरा कर सकते हैं। आपको कोई भी आ, मतलब कि बुक में अमृत छाप करके दे दे, फिर भी आप गणित को बेहतरीन तरीके से अपने आप से नहीं कर सकते हैं। तो आपको एक ऐसे करना होता है, आप इसके लिए जो है, मैं तो मैंने तो बुक बताया है, शारदा पब्लिकेशन की बुक ले लीजिएगा, S D Yadav, S D Yadav की बुक जो है बेहतरीन होती है। इसमें मतलब कि आ, मतलब कि मतलब बेसिक से लेकर के हाई लेवल तक के बहुत बेहतरीन तरीके से आपके स्टेट में सही है। लेकिन आप गणित में भी चैप्टर खोल खोल करके दिए हैं, लाभ हानि पढ़ना है, औसत पढ़ना है, सर्वसंख्याएं पढ़ना है, ज्यामिति पढ़ना है, ये सब खोल के दिया है। आपको पढ़ना कैसे गणित, जो चैप्टर, जो टॉपिक, जो सिलेबस में आपका दिया है उस टॉपिक के लिए विशेष उस टॉपिक के लिए यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, ठीक है। जो टीचर आपको बेहतरीन लगे, जो टॉपिक मतलब जो से जैसे लगता है आप बेहतरीन उनसे पढ़ पा रहे हैं, उनसे पढ़ करके नोट्स बना लीजिए। उसके बाद एस डी यादव की जो बुक है उसमें आपको प्रैक्टिस दिया रहेगा, क्वेश्चन दिया रहेगा, उससे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। नॉर्मल बच्चा भी अगर बेहतरीन तरीके से तैयारी करेगा 10 से 12 नंबर जरूर पा जाएगा, जिसको बिल्कुल भी नहीं आती है, खास करके हमारी गृहिणी बहनें बहुत ज़्यादा गणित नहीं आता है। मैं आप अपने आप को हतोत्साहित या ऐसा मत समझिएगा मैं आपका गड़बड़ चीज़ बोल रहा हूँ, नहीं, अगर आपको नहीं आता तो आपको एक काम करना पड़ेगा। और अधिकांशतः ऐसा नहीं होता है, हर एक हर एक गृहिणियाँ पढ़ने में कमज़ोर नहीं होती, बहुत सारे ऐसी होती हैं बहनें बहुत तेज होती है पढ़ने में, लेकिन कुछ अधिकांश लोगों में दिक्कत होती है, इस वजह से मैं नाम ले लेता हूँ, ठीक है। विज्ञान के लिए आपको क्या करना है, विज्ञान के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं जो परिषदीय किताबें हैं उत्तर प्रदेश की सरकारी बुकों मतलब कि सरकारी स्कूलों में चलती हैं, उन किताबों को ले लेना है। और लूसेंट का जो सामान्य ज्ञान आता है ना, लूसेंट का जो सामान्य ज्ञान आता है, लूसेंट का सामान्य ज्ञान, अब जैसे विज्ञान में कौन कौन सा चैप्टर दिया गया है, गति दिया गया है, बल दिया गया है, फलाना दिया गया है, ऐसे ऐसे करके दिया गया है। आप जब सिलेबस निकालेंगे, सिलेबस में दिया गया है, तब आपको कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं तो पहले पूरा पढ़ना है, इसमें कोई दो राय नहीं, पूरा पढ़ना ही पढ़ना है। उसके बाद आप जो है लूसेंट का सामान्य ज्ञान से कवर कर लीजिएगा, ठीक है भैया। लूसेंट के सामान्य ज्ञान में वही टॉपिक दिया गया है। उसके बाद छठे, सातवीं, आठवीं का पढ़ना है, एक एक टॉपिक को कवर कर लीजिए। मान लीजिए किसी टॉपिक में दिक्कत होती है, यूट्यूब सर्च, यही यही पढ़ाई का तरीका होता है। उसके बाद पर्यावरण एवं सामाजिक विज्ञान भैया दस नंबर का आता है। उसके बाद सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी दस नंबर का आता है, समसामयिकी तीस नंबर का आता है। ये पूरा आपका चालीस नंबर का है, पर्यावरण, सामाजिक ज्ञान, सामाजिक विज्ञान और सामान्य ज्ञान और समसामयिकी। अब कुछ लोग कहेंगे इसकी तैयारी हमको कहाँ से करनी चाहिए, ठीक है भैया। तो देखिए पर्यावरण सामाजिक विज्ञान जो दस नंबर का आएगा, इसमें हिस्ट्री आएगी, ज्योग्राफी आएगी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, भूगोल, इकोनॉमिक्स, बहुत कुछ आता है। इसमें भी आपका पूरा का पूरा चैप्टर खोल करके दिया गया है। जैसे इतिहास में आपको क्या पढ़ना है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पढ़ना है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम पढ़ना है, उसके बाद समाज सुधार पढ़ना है, सारी टॉपिक सारी चीजें खोल खोल करके इसमें दिया गया है।
तो आप जिस भी टॉपिक को आपको पढ़ना है उस टॉपिक को यूट्यूब पे सर्च करके पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक बार जैसे इतिहास को पूरा पढ़ना है, ज्योग्राफी को पूरा पढ़ना है, तो उस तरीके से मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनलों का नाम बताया था। बुक तो आपको पढ़ना है। अब कुछ लोग कहेंगे कौन कौन सी बुक पढ़ें, कक्षा छठी सातवीं आठवीं का, ध्यान ध्यान से सुनिएगा, कक्षा छठी सातवीं आठवीं का जो बुक आता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी और भूगोल, मतलब इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, ये आपको जरूर पढ़ना है। अगर नहीं पढ़ेंगे तो आप पीछे हैं, ठीक है। आप किसी भी यूट्यूब चैनल से पढ़िए, लेकिन इसे जरूर पढ़िए, ठीक है। और जैसे मैंने कुछ यूट्यूब चैनल के नाम बताए थे, हिस्ट्री के लिए मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से बताया था, बहुत बेसिक से लेकर के बहुत एडवांस नहीं पढ़ाए, लेकिन हाँ इतना लेवल तक पढ़ाएँ कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एडुटेरिया के लिए एडुटेरिया चैनल है, उस पर मैंने बताया था पॉलिटी, वहाँ से आप पढ़ लीजिए जो संविधान होता है। उसके बाद आप वहाँ से इतिहास भी पढ़ लीजिए पूरा, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास तीनों पढ़ाए हैं। और उसके बाद ज्योग्राफी के लिए आपको बहुत कुछ नहीं करना है, ज्योग्राफी बहुत कठिन नहीं आती इसमें। इसमें जो भूगोल का टॉपिक दिया गया है, नदियों से चैप्टर आएगा, महाद्वीप से चैप्टर आएगा, पृथ्वी की संरचना से चैप्टर आएगा, सारी चीज़ें दी गई हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए प्रॉपर यूट्यूब सर्च कर लीजिए, उसके बाद नोट्स बना लीजिए। अगर बुक के स्पेशल बुक की बात करते हैं तो बुक के लिए मैं कहूँगा कि बाद में, मतलब इन चीज़ों को करने के बाद, पहले आपको नोट्स बनाने के बाद यूथ कंपटीशन की बुक आती है पाँच, ठीक है, पांच बुकें आती है यूथ कंपटीशन की, आप उसे ले सकते हैं, ठीक है। उसमें प्रैक्टिस दिया रहता है हर एक चैप्टर से, तब कर लीजिएगा, ठीक है। यूथ कंपटीशन की बुक आती है प्रैक्टिस के लिए, मैं कहूँगा पहले तो आपको ऐसे ही काम करना है, ठीक है। उसके बाद सामान्य ज्ञान के लिए जो स्टैटिक जीके होता है, स्टैटिक जीके में यहाँ भी सब कुछ खोल करके दिया है, भारत के पड़ोसी देश, रूप, राजधानी और मुद्राएं, तो ये सभी चीज़ें आपको जो है यूट्यूब पर भी मिल जाएंगी और आपको जो है आ, मतलब कि लूसेंट के पीछे भी मिल जाएगा बहुत बेहतरीन तरीके से। और स्टैटिक जीके की कोई भी बुक हो तो आप वहाँ से पढ़ाई कर लीजिएगा, ठीक है। और उत्तर प्रदेश का सामान्य जानकारी से क्वेश्चन आएगा, तो इसके लिए प्रॉपर आपको कोई भी, मैं परीक्षावाणी की बुक हमेशा बताता हूँ आपको, लेकिन परीक्षावाणी की बुक कुछ बच्चे लेते हैं, कहते हैं भैया हमको समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको एक बार पढ़ना चाहिए ना, उत्तर प्रदेश स्पेशल आप कहीं से पढ़ लीजिए। अब कुछ लोग कहेंगे कहाँ से पढ़ें, तो आप इसके लिए प्रॉपर कोई भी यूट्यूब चैनल डायरेक्ट लिखिए उत्तर प्रदेश सामान्य जानकारी प्लेलिस्ट, बहुत सारे वीडियो मतलब कि टीचरों के प्लेलिस्ट आ जाएंगे। कोई भी प्लेलिस्ट जो, जो टीचर आपको पसंद आए, क्योंकि उत्तर प्रदेश स्पेशल ऐसा है ना, करंट अफेयर छोड़ करके इसके और सभी पार्ट स्टैटिक होते हैं। उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं, कितने राज्य हैं, प्रथम विधानसभा, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष, प्रथम मुख्यमंत्री, ये सभी चीज़ें स्टैटिक है, बदलेंगी नहीं। तो सब चीज़ें आप किसी किसी भी टीचर से पढ़ करके नोट्स बना लेंगे, उसके बाद परीक्षावाणी की बुक पढ़ेंगे जो केसरी नंदन त्रिपाठी की आती है, तब जाकर के आपको समझ में आएगा। ऐसे ही आपको तैयारी करनी है। देखिए जो इतनी तैयारी है ना, इतनी तैयारी दो चार दिन में नहीं होगा। जो कुछ लोग कहते हैं भैया वैकेंसी आ जाए कब तक आएगी, ये जो आप तैयारी मैं जितना बता रहा हूँ इतना करने में आपको कम से कम साढ़े तीन से चार महीने का समय लगेगा, तब जाकर के आपको लगेगा नहीं हम पढ़ाई कर पाए हैं, तब आपके पास प्रॉपर नोट्स हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपको क्या करना पड़ेगा, जब आप इतना पढ़ लेंगे ना तो आपको उसी नोट्स का रिवीजन करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं शिक्षण कौशल, सीडीपी और जीवन कौशल से तीस नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं।
तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको कोई स्पेशल बुक नहीं लेनी है। कुछ लोग कहते हैं स्पेशल बुक कौन सी ले, मैं स्पेशल बुक लेने की बात नहीं कहूँगा। इसमें आपका जो जो भी क्वेश्चन आएगा, जो भी किताबें आपको पढ़नी है शिक्षण कौशल के लिए, सीडीपी और जीवन कौशल के लिए, आपको जो दो दो किताबें प्रथम सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर, तृतीय सेमेस्टर और चतुर्थ सेमेस्टर में btc की जो दो दो किताबें एजुकेशन वाली आती हैं, पचास पचास नंबर का पेपर होता है, वो सभी किताबें आपको पढ़नी है। अब कुछ लोग कहेंगे, अब कुछ लोग कहेंगे कहाँ से जो है बुकें कहाँ से मिलेंगी, तो आप भाई साहित्य पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए, किसी भी पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए, सही है। लेकिन मैं कहूँगा कि अगर आपको एस सी आर टी किसकी सरकारी बुक मिल जाती है तो आप उसको ले लीजिए, लेकिन अगर नहीं मिलती एस सी आर टी की सरकारी बुक तो आप कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, तो आप कुछ भी ले सकते हैं। चलिए, तीस नंबर यहीं से आता है, कहीं बाहर से नहीं आएगा, इसी इसी बुक से आता है। दो दो जो बुकें हैं उसको पढ़ करके आपको प्रॉपर नोट्स बनाने भैया, है ना। कभी भी जो भी आपको जो है पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार आपको टॉप कराने के नाम पे वीडियोज देंगे ना, वो यहीं से देंगे। बाकी आप खुद समझदार हैं, अगर स्वयं से पढ़ाई नहीं करेंगे कहाँ जाएंगे तो आपको कुछ पता नहीं है। रीजनिंग पाँच नंबर की आएगी, टॉपिक वाइज दिया गया है, आप टॉपिक वाइज पढ़ लीजिए। उसके बाद मैं एक नॉर्मल सी बुक आती है इसके झा करके, उन किसी भी बुक से यार, किसी का नाम मैं नहीं लूँगा। रीजनिंग के लिए आप किसी भी बुक से प्रैक्टिस कर लेना, पाँच नंबर आ जाएगा। सूचना तकनीकी के लिए बेसिक सा एक मतलब कि लूसेंट की बुक आती है सौ रुपये की, उसको ले लीजिएगा, पढ़ते रहिएगा। सूचना तकनीकी बहुत ज़्यादा मतलब कि दिमाग पर प्रेशर नहीं लेना है। और उसके बाद इस इसके लिए जो है, इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, बहुत आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई हैं, और अगर समझ में आ गई हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुँचा दीजिएगा। सुपर टेट की तैयारी इतनी आसान नहीं है कि आप दो दिन में कर ले जाएंगे, ठीक है। दो दिन की तैयारी नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। और टाइम लगने का मतलब क्या है, आपको अगर किसी भी परीक्षा में जाना है, विशेष करके सुपर टेट की परीक्षा, इसके लिए आपके स्वयं के नोट्स होने चाहिए। और अगर आपके पास स्वयं के नोट्स नहीं है, आपने स्वयं से स्वाध्याय नहीं किया है, ये जो कोर्सेज वगैरह चलते हैं ना, ये अंतिम अंतिम मतलब कि अंतिम रिवीजन होता है कि चलो इनसे पढ़ लेते हैं, इनसे पढ़ लेते हैं, हो सकता है कि दो एक क्वेश्चन फंस जाए, ऐसा नहीं। देखिए जो कोर्स होते हैं अंतिम डिसीजन होते हैं, अंतिम तरीके से उनसे पढ़ सकते हैं। बाकी आपको अभी पेपर के नेचर को आप देख रहे हैं, पेट का सिलेबस, पेट का पेपर आपने देखा, उसके बाद जहाँ जहाँ आप पेपर देख रहे हैं, बिहार का पेपर प्राइमरी वाला हुआ है, आप आपने देखा, किसी भी यूट्यूबर का फंसा, कुछ नहीं फंसा, जो स्वाध्याय किया उसका सिलेक्शन हो गया, नहीं तो कुछ बाहर। उसके बाद पेट का पेपर आपने देखा, हर किसी की हालत पतली हो गई। उसके बाद जो है जितने भी पेपर, अभी उसके पहले जूनियर असिस्टेंट उत्तर प्रदेश में हुआ था, आपने देखा। उसके बाद कितने भी पेपर अभी फिलहाल हो रहे हैं, पॉइंट मतलब कि इतनी इतनी चीज़ें बदल रही हैं ना कि नॉर्मल नहीं है कि आपको ऐसे ही सिलेक्शन हो जाएगा, आपको स्वाध्याय करना ही पड़ेगा भैया, ठीक है।
तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस न घबराई इस अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। देखिए इसमें जितने भी चीज़ दिया गया है, जैसे हिंदी में 20 क्वेश्चन है ना, हिंदी का टॉपिक लिख करके दिया है, संधि पूछेगा, समाज पूछेगा, तो आप बेसिक सा गूगल पे सर्च करिएगा Uttar Pradesh super, Uttar Pradesh super TET syllabus लिख करके आ जाएगा। सारी चीज़ें आप निकाल करके कॉपी में नोट करके पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए और पढ़ते रहिए। अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो आप पीछे हो जाएंगे और पीछे हो जाएंगे तो आप बहुत पीछे चले जाएंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ आप सेमेस्टर भी पढ़ते रहिएगा, ठीक है। आपके कहने पर मैंने वीडियो बनाया, नहीं तो इस वीडियो का अभी कोई औचित्य नहीं था, लेकिन हाँ कुछ लोगों ने इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन फिर भी आप लोग इसको फॉलो करिएगा। कुछ बच्चे जो है मॉक टेस्ट वगैरह देते रहते हैं, हाँ भाई आप मॉक टेस्ट भी देते रहिए। देखिए आपका अगर आपने btc किया है तो मैं तो यही कहूँगा आप मल्टी एग्जाम को टारगेट करिए, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं। आप पीसीएस होइए, आईएएस होइए, हमसे नहीं मतलब है। लेकिन अगर आपको प्रॉपर एक टीचर बनना है तो आपको इसकी आस नहीं छोड़नी है, लगातार आपको पढ़ाई करते रहना है। कितने भी परिस्थितियां विपरीत हो, लेकिन अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी। आप स्वाध्याय आपको करना है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत आभार वीडियो को देखने के लिए। लाइक और शेयर और सब्सक्राइब आपको।